हेलो स्ट्रेंट्स वेलकम टू माई नर्चर मैं हो क्रिष्णा कैसे हैं सब लोग मस बढ़िया तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फार्मकोलोजी का चैप्टर नमर वन लेक्टर नमर फोर पहला चैप्टर लोड़ा लेंदी है ठीक है बता चुका हूं पहले भी तो आज हम लोग देखेंगे स्को votes फार्मकोलोजी के बारे में ठीक है Start करते हैं तो क्या है हमारे पास सकोब में सकोब जो आजिंक आइडिया होगा क्या होता है कोी ऐसी जगह है जहां पर कोई फिल्ड अप्लाई हो रही हो जहां पर जॉब कर सकते हैं या कहीं पर उस चीज का जहां पर लिंक अब हो तो सब स्कूप के अंदर आ जाता है तो थोड़ा सा मिस्टी जान लेते हैं थोड़ा सा according to history according to history many scientists contributed to concept of pharmacology कई सारे scientists लोगों ने pharmacology में अपना concept दिया ठीक है अब जो याद रखना वाला चीज क्या है रडॉल्फ बुच्चिम 1820-1879 वाज दा औरिजनेटर फार्मकोलोजी एज एन experimental science in 1847 in Germany ठीक है न वाज दा औरिजनेटर आफ औरिजनेटर आफ यह पर आफ आना चाहिए औरिजनेटर आफ फार्मकोलोजी एज एन experimental science यह वह scientist दे जिन्होंने पहली बार फार्मकोलोजी को as a experimental science के तौर पर एक उपलब्दी दी ठीक है नहीं 1847 में जर्मनी में तो अब यह क्यों जानना जरूरी बच्चो फिर बाद घूम फिर के वह यह आ जाती है ठीक है एक एक नाम इंपॉर्टेंट हुगा हमारे पास आगे आते हैं क्या वोड़ रहा है यह लेटर और 19th century 19th century की बात करें उसके बाद तो father of कुछ बहुत सारी लोगों ने अपना काम रोल प्ले किया और father of pharmacology बने ओस्वाल्ड शिमेडर बर्ग father of American pharmacology बने जोन जेकाउब अबेल father of Indian pharmacology बने इंपॉर्टेंट करनल राम नाच चोपड़ा father of clinical pharmacology बने लोईस लेसाइडना ठीक है ना तो यह तुमको थोड़े बहुत कुछ नाम है जो याद रखने पढ़ेंगे ठीक है अपने स्लेवर से क्योंकि pharmacology पढ़ रहे हैं तो इंट्रोडक्शन जो पार्ट है कहीं लगे उसके अंदर आना चाहिए था लेकिन वहाँ थोड़ा से मिस हुआ कोई बात नहीं आगे आते हैं 1805 में फ्रेडरिक सर्चिवनर डिस्कवर्ड मॉर्फिन पहली बार नोटने 1805 में कोई जो डिसकवर हुई मॉर्फिन वीच वास फार्मकलोजिकली एक्तिव एस अना जैसीक फार्मकलोजिकली एक्तिव यानिक हमारी बड़ी को पर असर डाल रही थी और वह एक अनालजेसिक पाई गई गई दर्द निवारक पाई गई ठीक है उसके बाद यहाँ पर मैंने कब खोजी उनके यहां पर क्या है नाम है इनको चाहो तो याद करना चाहो तो अभी छोड़ देना थोड़ी से important है तुम्हारे exam point of view जो final exam point of view देना था important नहीं है बट हाँ ठीक है ना जैसे कि Grigor और हैसी ने अट्रोपिन को हों कि यहां था स्कूप का मतलब क्या है यहां पर पढ़त पढ़ते चले आ plea क्या होता है इसकोप कोई एक ऐसा एडिया किसी सब्जक्ट का विच सम्थिंग आक्ट जहां पर वो काम करें इन पर किसी चीज को कंट्रोल करें वह सब किसके अंदर आ आयाता है स्कोप के अंदर में अगर हम लोग बात करें तो मेरी सकोप जो है एρिए इसके कौन-कौन से रिसर्च अकैडमिक पढ़ते हैं अब क्लीनिकल फार्मकालोजी है इंडस्ट्री से फार्मकों служガ earliest थिक है फार्मक को Begin जगे हैं जहांपर यह भ願い होती है यह उसका यूज हो रहा हैा यह ओपड़ेट में पर इगा ठीक है तुम्हारा कोश्चन किस टैप के आएगा तो ऑविसी बात है अब कोश्चन तुम लोग जानते हो तुकडों तुकडों में आता है कोई दो नंबर कोई तीन नंबर तो ऐसा आ सकता है कोश्चन वड़ीद रोल ऑफ फार्मकोलोजी एड़ वट इसकोप फार्मकोलोजी इन रिसेर्च इन दो करेंगे क्या और विसी बात है हम एक नया केमिकल कंपाउंड खोजने की कोशिश करते हैं जो इंसानों की बीमारियां को ठीक करने में काम करेगा यहीं रिसेर्च करते कैसे हैं यह थोड़ीशिया प्रोसेस लिख हुई है रिसेर्च में क्या होने वाला है ऐसा पारी में काम करें साइड इफेक्ट कम हो ठीक है और काम अच्छे से करें सस्ती हो यहीं सब बाति होने वाली है तो रिसेर्च करने के दो तरीके हैं एक है फॉर्वर्ड अप्रोच जो हम लोग करते आते हैं और आजकल चलने लगा है रिवर्स फार्मोकलोजी या टार्गे त्री स्टेजेस ऑफ ड्रग ड्रवलपमेंट अगर फॉर्वर्ड की बात करें तो तीरी स्टेजेस होती है पहला ड्रग डिस्कवरी इसमें क्या होगा रैंडम स्क्रीनिंग जब में ड्रग खोजनी होती तो हम लोग रैंडम बहुत सारे केमिकल कंपॉंड देलेंगे यहा जानें संधे और फिर होगा क्या इतफाक कोज की जाती है तो लगाता खोशे बीच में कोई चीज मिल जाती हम वह साहिवर ने क्पूछ अच्छा मिल जाना उसके हिंदी क्या है और सब्सक्राइब मतलब हम चांट रहे हैं चांट चांट रहें वाह यह मलकुले काम कर रहे ह प्रोपर अप्रोडर्ग और एक्टिव मेटबोलाइड एस ड्रग बन जाएगा उसको यादव प्रोड्रग के तौर पे प्रोड्रग क्या होते हैं जो ऐसे द्रग नहीं है लेकिन जैसे बड़टी अदर जाएंगे द्रग में Convert हैं या प्रॉपर एक्टिमेट्वान आइड जो काम करेगा उसमें से करने की प्रोसेस स्टार्ट हो आती है तो ड्रग स्कावरी के अंदर चार प्रोसेस होती भीया यह रहे तुम चलो आप तुम्हें किसी को देखें तुम क्या असर करोगे ठीक है इस पूरी प्रोसेस में क्या हुआ हमने जो पुरा जुन रहे था उसका कुछ और केमिकल वगरा था त्माम बाते थी उन सब को अलग कर कुरा के हमारा एक केमिकल जो था उसे बाहर निक ठीक है तुसेटिस्वाई और रॉक्वाइर्मेंट डेटार नीड़ेड विफोर और कंपाउंड इस कंसीडर फिट टू बी टेस्टेड इन हुमन के उपर टेस्ट करने से पहले कुछ एक्सपेरिमेंट या कुछ रॉक्वाइर्मेंट्स होती है उनको किया जाता है जैसे क ईसमें हम लोग क्या करेंगे लगब एक सदो साल का एक्सपेरिमेंट चलता है इनके उपर एक सदो साल का ट्राइल रहता है चांप क्लिक में टालने से पहले फेज रहता है हो तक है आउपशन स्क्रीन कॉलिफाय में क्लिफायी और प्री क्लिफाय। इविल्यूशन हम पर हमने एक कंपाउंट होना फिर एक और मिल घ्लागा एक और गया होगा कई सारी compound मिलके जो कि हमें क्या मिले संग्यों हुआ कुछ ऐसी मिले कि हाँ यह अच्छा काम कर रहे हैं उन में से भी सबसे अच्छा काम कौन करेगा तो एक आइडिया यह है एक डाटा यह है कि जब भी हमने खोज करी है तो दस हजार मैं से केवल दस ही qualify करते हैं किसमें जाने के लिए pre clinical phase में जाने के लिए ठीक है इसमें क्या होता है deals with effective of various pharmacological agents on different animal species यहाँ पर हम लोग ultimately कर क्या रहे हैं इंसान को पर try करने से पहले विचारे जानवरों को target कर रहे हैं मजबूरी है क्या करेंगे है ना तो pre clinical का मतलब clinic होते है na clinic clinic में कौन ज animals पर test करके देखते हैं यह काम खतम हो गया कितने साल चला लग बग 102 साल चला यह काम खतम हो गया कि प्री क्लिनिकल में एम क्या है प्री क्लिनिकल फेस का में एम क्या है find out therapeutic agent suitable for human जो चिकत्सी ए एजेंट है उसका में एजेंट है क्या वो suitable human के लिए study of toxicity of drug ऐसा थो नहीं बहुत जाता मतलब फाइदा मन तो है लेकिन जहरीला भी हो इस्टेडी दा mechanism on site of action of drug drug काम कैसे करता है और उसका किस जगे पर जाके target करता है वो body के वो सब्सक्राइब करना कौन चेक करेगा यह एक फार्मकोलोजिस्ट फार्मकोलोजिस्ट ठीक है ना फार्मकोलोजिस्ट के अंदर सारी बाते होंगी सारी सीज़ें इसके अंदर हम लोग चैक करते हैं कि रिसेप्टर कौन सा होगा इंजाम कौन सा इनिविट करेगा सालगन एक्टिविटी क्या है बगएरा इन वाइब श्टटी फाइनली अब हम उसके उपर क्या कर रहे है एनिमल कंद दे देते हैं और एनिमल के से पहले भी बहुत सारी चीज़े कर ली जाती है कि अनिमल को वह नहीं किया जाता है ठीक है ना नाव अनिमल के उपर यह दवा सेफ निकल जाती है तब आता है हमारे पास क्लिनिकल ट्राइल फेज़ जाने कि अब इस लोग इंसानों को पर ट्राइ करने के लिए रेडी हैं इस इस्टेमेटिक स्टी ऑफ न्यू ड्रग in human subjects कौन है human हम लोग इनसानों को ट्राइ करना जारे हैं इससे 3-4 फेस्वेंट बाटा होता है हम बता इतने भाई देखो ऐसा ऐसा नया ड्रग आया है और यह बदले में क्या उनको क्या फाइदा पैसा देती है कंपनी ठीक है तो हैल्दी फिट हो और तरीके से हैल्दी मतलब फिट अब हैल्दी की डेफिनिशन दो डबलो हो की पता है कोई रोगों को नहीं होना चीए मेंटली फिजिकली खुर्स होना इंसान इस टैफ से पूरा हेल्दी दिमाग से भी और शरीर से भी लगवग 25-100 लिए जाते हैं तो डिटर्माइन जानने के लिए टॉकसिटी जानने के लिए और सेफ डोस जानने के लिए फेस बन होती है जिसके अंदर हम लोग कौन रहे हैं healthy volunteers अब यह question तुमारा बन सकता है बताओ phase 1 phase 2 phase 3 में से healthy volunteers कि phase में लिए जाते हैं जैसे यह अब यह देखते हैं किस phase में क्या चीज़ पता कर रहे हैं हम लोग क्या चमता है और end point end point का मतलब how patient feel function and survive आखिकाट दवा लेने के बाद patient को कैसा feel किया क्या function हुआ उसके अंदर और survive जो उसको survive किया हो कैसे किया तो यह सब चीज़ें किसके अंदर आती है end point के अंदर शब function क्या रहा यह सब एकदब end point पे निकल के आगया हम लोग clear है जब phase two over होता है असा phase two में एक आता है early phase two in this subject increase to 200 patient phase two हुआ इसके बाद आया early phase two यहाला काम खतम patient अभी तर कितने हमार पास 25-100 तो early phase two के अंदर जो early phase होता है उसके अंदर हम लगबग 200 patient लेते हैं with single blind यह एक कौन अंदा अंदा का मतलब है यहां पर a type of clinical trial in which only the researcher doing the study knows which treatment the participant is receiving until the trial is over जो participant होता है जो आया है उसको नहीं पता मुझे कौन सी दवा दी जा रही है लेकिन जो researcher होता है उसको पता होता है कि मैं कौन सी दवा दे रहा हूँ that is called single blind बास समझ में आया ठीक है ना लेट फेस्टू अब फेस्टू फेस्टू में पेशेंट और बढ़ा दी गए दोसों से दोसों नहीं हो ची हां इतिंक 400 हो रहेगा दोसों से 400 पेशेंट रहेंगे with double blind अब खेल बदल दिया गया और single blind का खेल यह खेल किसका हो गया double blind का ना रिसर्चर को पता ना पेशेंट को पता के वल उपड़ से それ कम्परी ने कहां कि आप यहdarrov कर आ चैक कर रहे है अपके बने रिसर्चर को पता कब तक कि कि ट्रायल खतम नहीं हो जाता है किलियर है मज़ आ रहा है ठीक है तो देख रहे हो रिसर्च करना इतना असान काम नहीं है आगे आते हैं कहारा है रिसर्चर्चर्स नोज विच ट्रीटमेंट पाटिसिपेंट्स आर रिसीविंग ना तो उसको पता होता है ना इसको पता होता हो कि कौन सा ट्रीटमेंट दिया जा रहा है और जब तक की क्लिनकल ट्राइल ओवर नहीं हो जाता है ठीक है अब आता है फेस थ्री इन दिस फेस सब्जेक्स इंक्रीज तू हजार से पांच हजार से उपर तक पेशेंट ले जाते हैं तू फर्दर स्टैब है ठीक है इस थ्री फेस टेक फाइव तू शिक्स यह पहली विगारी उने फेस की बात की थी यहां सो डिटेल में चल रहे हम लोग अब खुश सोचो पांच से छे साल लग गए हम पहली डिसकस किया था करोना की दवाई साल वीतर आ गई थी ठीक है तो इसलिए लिए लोग यह तीन फेस होने में कितना टाइम लगता है पांसे छे साल का लग जाता है फिलिंग ऑफ न्यू ड्रग अप्लिकेशन अब जो वह पर स्टेप था अब न्यू ड्रग अप्लिकेशन फाइल कर दी आती है प्रोसेस याद है ना मैंने कहा ना चीज़े लिंक अप और जो चीज़ मैंने वह पढ़ाई है ना अभी अभी जो दूसरा सब्सक्राट करेंगा उसके अंदर भी सब आने वाली चीज़े बाकाईदा हैंगी कोई चीज भी ऐसी नहीं पढ़ाई अगर किसको ही लग रहा है कि पार्मकलोजी में एक्स्टा बढ़ा दिया है जनरल फार्मकलोजी में कुछ भी एक्स्टा नहीं है ठीक है ना फेज फॉर इस पोस्ट लाइसंसिंग फेज लाइसेंस मिल चुका है और उसके बाद का फेज होता है है यहां कि फिस दूरेशन नहीं है इन इस फेज पीरि हैं इन ऐस फेरिज पीरि कि सेफटी रिपोर्ट ती कि टीक है ना इस सब्वीटेटेट इन इस पीरियोडिक सेफटी रिपोर्ट क्या होथी इस टू भी सब्मिटेट वो टाइम टाइम पर क्या करनी होती है सब्मिट करनी होती है जिस कंपनी ने इसको मार्केट में डाला होता है किलियर है आगे आते हैं है अब कहानी कुछ उल्ती हो गई है यहां पे हम ने देखा था पहले क्या किया था हम लोगों ने पहले हम लोगोंगों ने ड्रक को स्क्रीन किया ड्रक को ढ्ऐन फिर कहीं जाकरके उसको आग्याभ़ão आप्लाई अब कहानी बिल्कुल पलट गया हमारी रिवर्स में रिवर्स में क्या करते हैं बिगेन विद्धा ग्रोथ आफ जैसे जैसे मॉलिकुलर बाइलोजी का विकास हुआ हम लोग ने चीजें उल्टी करना स्टार्ट कर दी इट स्टार्ट विद्धा इडनिफिकेशन ऑफ मॉलिक टार्गेट हम लोग यानिक आपको ऐसा समझ लो कि हमने ऐसे धेर सारे ले लिए और यह हमारा मानलो इसको मैं ऐसा समझाता हूं यह मानलो यह मारा प्रोटीन एक तरह से कहलो रिसेप्टर है कि है यह रिसेप्टर है हमने किया कि यह सारे मॉलिकूल छोड़ दिये यहां पर अब वो लैब में एक्सपेरिमेंट करते हैं तो देसी श्टाल में बता रहा हूं मैं सारे मॉलिकूल छोड़ दिये इसमें से एक मॉलिकूल ऐसा होगा जो यहां पर जाकर के फिट बैठेगा किलियर है और जैसे हैं फिट बैटेगा ये जो प्रोटीन है ये अंदर क्या भेज़ देगा सिग्नल भेज़ देगा सिग्नल भीज़ेगा और किसी तरहेगा कोई काम स्टार्ट हो जाएगा इस काम को नोट डाउन कर लेगा अच्छा इस इस रिसेप्टर पर यालम अब ये इसको क्या कर लेते हैं लोग निकाल लेते हैं बहार कौन सा मॉल्कूल चिपका भईया ये रहा अच्छा इस पर चिपका है हमें इस प्रोटीन रिसेप्टर का वर्क पता है कि ये आगे जाके क्या करता है सपोज ये आगे जाके कोई बढ़िया काम करता है बिमारी को ठेक क करने में हेल्प करता है अरे ये रहा मॉलेटी तो यह लोग नहीं निकाल लो वह तो हम लोग कहले जोणते थे कि पहले मॉलीकूल ठुणो फिर कहां एक्ट करेगा लंभी सिस्ट बीटाने हमारी बॉशी हमें ड्रक्त स्कार्व reclaim मालेक्यों होते हैं और प्रोटीन रिसेप्टर जाके काम करते हैं प्रोटीन रिसेप्टर प्रीज दी थीज़ आ हमालो यह प्रोटीन समझाता हूं यह यह एक प्रोटीन का कुछ हैं जो इसके उपर काम करते हैं बड़ उतना अच्छा काम नहीं कर रहे हमको और कुछ अच्छा ढूंड़ना है हमने सारे मॉलेकुल लिए छोड़ दिये इसके उपर एक मॉलेकुल बढ़िया जाकर फेट हुआ और हमने देखा बहुत बड़ी है रिस्पॉंस आ रहा है हम लोग क्या करते हैं इस पूरे ही सेट को अलग कर लेते हैं इसको अलग कर दिया इसको अलग कर दिया तो यह मॉलेकुल तो डैम शी हो रहे है बॉड़ी में जाएगा तो इसी रिसेप्टर से चिपकेगा और यह काम करवाएगा तो reverse pharmacology हो गया हम क्या कर रहे हैं हमको ड्रंग पहले ही मिल गया इफिकेसिवाला जो लास्ट में हम लोग ढूंते थे पहली मिल गया ठीक है तो यहां पर कहानी पलट कि that is called reverse तेक है तो क्या हुआ रिवर्स फार्मकलोजी में बात समझ में आ गई अब आप देखते हैं इति स्टार्ट विद ऐडिफिकेशन ऑफ मॉलेकुलर टार्गेट किसको टार्गेट कर रहा है किसको टार्गेट कर रहा है यह दिग्ग्या हमको इस्टार्टिंग मिल गया like protein enzyme receptor सब्सक्राइब करने के लिए रिस्पॉंसिबल होते हैं हमको डाइट मिल गया अच्छा यह रिचेप्टर था इसके विए से दिक्कत आ रही थी ठीक है यह रिचेप्टर था यह काम नहीं कर पारा था इसके विए डिजीज आ रही थी जैसी मॉलेकुल लगा इसने काम करना तो वर्डिंग कई बाद तफ इसलिए होती है लेंगुज हां कई बाद फो जाते लिए कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो फार्मेशी के ही सब्द हैं तो अग्जाम में ठीक है मैं फिर कह रहा हूं मैं एक तो तुम्हारा फाइनल एक्जाम है और मैं एक्जाम दोनों की बात करत होते हैं के लिए बाते हैं ठीक है ना तो बिलकुल चिपक के बैठें एकदम लेक्टर से सारे लेक्टर स्विक्वेंस में देखें और बकायदा जो पढ़ते जा रहे हैं ठीक है दब पुटेंशियल लीगें पुटेंशिल मतलब जो मेन लीगेंड हो गया है जिसके बाद स्क्रीन थ्रूब बाईंडिंग एसे अब इसक्रीन कर लिए बंदा इससे बंद गया आए फिर एक टैखक्णीक होती है से हम क्याते हैं बाईधिंग ऐसे उसके थ्रूथ उसको वहाँसे निकाल लिया जाए इसक्रीन कर लिया जा यगा इस Şuhar'd दा हैली सिलेक्टिव लीगे इतने सारे सब लीगेंट इतने सारे सब अपने काम है ठीक है तो रिवर्स फार्मकोलोजी देन इस पूतेंशल लिगेंड अंडर गो फॉंक्षेड अब इसके ओपर हम लोग फिर काम करना स्टार्ट करते अब काम करने जैसे लाइक एनिमल मौडल हमको यहां मॉलीक्यूल पहले मिल गया टार्गेट किस पर कर रहा है अब animal model to show the desired physiological effect अब उसको फिर हम animal को पर इस्क्माल करना सब्सक्राइब फिर बाद में उसका molecule निकाल लेते हैं और medicine बना देते हैं ठीक है तो यहां process ulti start हो गई है once experiment result are consistently significant अगर जो experiment result consistently लगातार significant important आ रहे हैं clinical studies can begin अब उसके बाद हम लोग क्या start करते हैं उसकी क्लीनिकल study को देना start करते हैं कितना speed कर दिया उसने हमें जटकों में मिन्टों मिल गया पहले हम एक ड्रग को ढूंड रहे थे ठीक है इत्वाक से मिलता था तो इस में क्या किया ड्रग ढूनने की process को speed up कर दिया प्रोवाइड किलियर understanding of the mechanism of action और बकाइदा बिल्यूर बिल्कुल किलियर कर जो mechanism of action होता है वह हमें समझ में आता है optimize safety वही खास जाके लगा उसने काम किया safety बढ़ती है इससे हम समझ में आती है as well as increase the efficiency highly selective and potent सिर्फ वही जाकर उससे चिपका जो सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सकता था सबसे ज्यादा उसके लिए अट्रक्टिव था वही जाकर चिपका उससे ठीक है तो देखो जा रहा conventional और classical approach प्राणी अप्रोच क्या पहले molecule डूनते थे फिर माइस पे एक्सपेरिमेंट करते थे फिर मैन पे अब लोग ने मैन के उपर करने का मतलब है कि मैन के अंदर से टार्गेट लिया जो भी वह थे उसके पर एक्सपेरिमेंट करके molecule को ढूंड लिया ठीक है ना उसके उपर हमारा मेन था फिर माइस पे एक्सपेरिमेंट किया फिर फाइनली हमने क्या कर लिया molecule बना करके उसे medicine कर ली तो प्रोसेस उल्टी होगी पहले molecule मिला माइस मैन फिर पहले मैन माइस और फिर molecule तो रिवर्स फार्मकलोजी में चीज़ें क्या होती है पलड जाती है किलियर है बात समझ मारी है molecule हमने जब वो जो compound था माइस भी अच्छा हुआ फाइनली फिर आमने molecule हमासे निकाल लिया अपना बना लिया किलियर है तो यह था हमारा research में होने वाली चीज़ें अब इसमें से कुछ छटनी कर सकते हो चीज़ें कुछ कम कर सकते हो लेकिन अगर तीन नंबर में आ गया what is the role of pharmacology in research तो बेटा अब बताओ तीन नंबर में लिखोगे निन लिखोगे इतना a,b,c,da,3,4,point ठीक है ना बात समय में आ रही है इसलिए यह जरूरी है now academic अब अब अपने बड़ा असान है under graduate education D-farm, B-farm introduction of drug के बारे हैं पढ़ते हो mechanism of action of drug के बारे हैं पढ़ते हो prescription writing के बारे हैं पढ़ते हो pharmaceutical preparation के बारे हैं पढ़ते हो identification of adverse drug reaction के बारे हैं पढ़ते हो clear है post graduate में क्या करते हो post graduate में basic research के बारे हैं पढ़ते हो यहाँ पर से पढ़ाई हो रही है त्पर फॉर्म के इस में होता है और कॉर्स के थिरूटिकली इन सब चीजों के बारे में हम लोग जानने की और समझने की कोशिस करते हैं तो अब यहां पर कुछ 2-4 चीज़ हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है जैसे कि फार्मक विजिलेंस क्लिनिकल फार्मकोलोजी और ठेरोपेटिक डग मॉनेटरिंग यह तो इसको हम थोड़ा सा डेटेल में ले लेंगे तो देखते हैं सी पॉइंट आगे हमारे प इसंपले बात है क्लिनिक में इंपला बस्ताइब कर?. ऐसी को बचली क्लिनिकल फार्मक लोगी AO फार्मकोलोजी प्रिंसपल्स है और जैस तरीके हैं उसको कहा. इस तरीके है क्लिया इक कनेक्स साइंस और क्लिकल गालोजिय को दोनों को अपसका करना रहा है इस प्लेटफॉर्म और यह वह फांत फॉर्ट फॉर्ट बभी तिकल इंदस्ट्री इस फॉर्म इंडस्ट्री एँ आपस्में डान रहे है जो अपने पड़ा है और जो हम दबा बना रहे हैं उसको मिला करके, फिर उसको अपलाई करते हैं क्लिनिक में, तो ये दोनों प्लेटफॉर्म आ करके, यहां पर क्या होते हैं, जूड़ते हैं, कम्बाइंड होते हैं कहां पर, क्लिनिकल फार्मकलोजी में, Now, Frontiers of Clinical Pharmacology, कहां-कहां तक उसकी सीमाएं हैं, क्लिनिकल फार्मकलोजी कहां-कहां तक जा सकती है, तो आप देखें, क्लिनिकल ट्राइस, जिसके बारे हमने दिखा, प्रे-क्लिनिकल, क्लिनिकल ट्राइस के बारे में समझा हैं, आप लोगों ने, ठीक है, वो सारी बाते इसके अंदर आ जाएंगी, BA and BE Studies, क्या होता है यह, BA का मतलब है Bio Availability, Bio Availability Studies help in deciding the dose of drug, दवा खाने के बाद, वो हमारी बाडी में कितनी देर तक रहती है, है ना, हमारी बाडी कि अगर कोई चीज खाओ गे, तो उसको बाडी से flush out करती है, निकालती रहती है, किस के थुरू, यूरिन के थुरू, तो कितनी देर बाडी में रहेगी, उसी इसाफसर हम dose decide करते है, कि भाई dose कम लेना है, या ज़्यादा लेना है, दिन में दो बार लेना है, चार बार लेना है, Bio Equivalent, When two drugs expected to be same, for all intents and purpose, हमें यही पहर चलता है, जो दो दवाई हैं, लगबख बराबरी हैं, चार यह ले लो, दोनों का effect, सेम आ रहा है, तो इसको भी हम लोग यहाँ पर चेक कर पाते हैं, prescription audit to develop a list of essential drug, prescription क्या दिया जाए, कौन सा drug दिया जाए, है ना, क्लिनिक में, एक बिमारी के लिए, तो prescription audit, prescription देखते हैं, आपर क्या अच्छा, इसके लिए देना है, इसके लिए देना, इसके लिए देना, ए चीज़ अठा दो, यह मेहंगी है, यह चीज़ खराब है, तो prescription का audit होता रहता है, prescription यह ना, यह नहीं जो दॉक्टरन लिखा है, antibiotic stewardship क्या मतलब इसका to improve the use of antimicrobial medications, इसके अंदर हम लोग क्या कोशिश करते हैं antibiotic medications को improve कर सके, क्यों enhanced patient health outcome, जिससे की patient का health ज्यादा अच्छी होगी reducing resistance to antibiotic यहाँ पर क्या होगा, antibiotic के लिए resistance डेवलप हो जाता है decreasing unnecessary cost और जो कई बार महंगी महंगी दवाई हैं उसके के सच्थी दवाई ही available है उसी disease के लिए तो वो काम भी हो रहा है बच्चे तो को यहाँ पर पढ़ते पढ़ते तो नोंको यह लगए यह हम लोग पढ़ क्या रहे हैं यह pharmacology का scope पढ़ रहे है हर जगे तो pharmacology लग रही है ठीक है न एंटिवाइटिक सुधार्क में ठीक है एंटिवाइटिक रेस्टेंस ना हो जाए किसके अंडर गट आ रही सारी चीज़ें यह pharmacology के अंदर आ रही है clear है तो यह सब हमको pharmacology के अंदर ही है यहां कि यहां सब एक तरह देखा जाए अचा एक तरह देखा जाए clinical trial के लिए job होंगी B.A.B.A. study के लिए job होंगी prescription audit के लिए कोई आदमी तो होगा job है एंटिवाइटिक स्ट्वाइटिक के इंप्रूव करने के लिए कोई तो होगा क्या पढ़ेगा वो pharmacology पढ़ेगा हो गया scope तो इस सब scope से जुड़ा हुआ है confuse नहीं करना विल्कुल भी drug use survey study of marketing distribution prescription अब drug का ही survey करना है तो जिसको drug की knowledge नहीं हो survey क्या करेगा और जिसको drug की knowledge हो क्या पढ़ेगा pharmacology पढ़ेगा drug use survey तो यानि की scope का मतलब जहां जहां से हमको job मिल जाए कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि जहां job मिले वो scope है तो ऐसे समझ लो study of the marketing distribution market कैसे हो रही है कोई drug की distribute कैसे हो रहा है prescribe कैसे किया जा रहा है use of drug in society with the special emphasis on the result of medical जहां पर खासकर जोड दिया जाता है कि medical social and economic consequences उसके क्या है जो drug market में दी जा रही है distribute हो रही है prescribe की जा रही है वो society के उपर कैसा impact डाल रही है now rational use of medicine पढ़ चुके है थोड़ा सा impact है और देख लिए आप वापस repeat कर रहे है क्या होता है appropriate medicine दी जाए यह चीज़ देख नहीं पढ़ती है to check safety, tolerability, efficacy and price यहाँ पर check करना पड़ता है देखना पड़ता है कि drug safe तो है जो दी जा रही है rational है लोगी सारी बाते आगे इसकी ये काम भी कौन करेगा एक pharmacologist करेगा जिसको pharmacology का ग्यान होगा इसके लिए job अलग होगी तरीके अलग होगे कैसे होता है वो अपनी course से भी भार के किया कैसे जाता है लेकिन हाँ करने वाला कोई इंसानी है tolerability, tolerable है efficient है price यान कि step criteria safety, tolerability, efficacy and price यह चार चीज़ चेक की जाती है correct dispensing and appropriate instruction to patient क्या dispensing सही हो रही है patient को instruction सही मिल रहे है कि अधी खानी है पूरी खानी रात में खानी कब खानी है adequate monitoring of patient adherence to the treatment monitor क्या आता है क्या जो prescription medicine दिया रहा है patient उससे adhere है adhere मतलब चिपका हुआ है मतलब लग करके दवाई खा रहा है जो बता जिया कैसे निए ठीक है खाली नहीं खाली दवा कड़ी लग रही है यहाँ पर हम लोग scope के हिसाब से लिख रहे है clear है बादे now therapeutic drug monitoring है ना जो चिकस्था में अब हमने दवाई दे दियो उसको monitor करना है यह भी एक service है यह भी एक service है it is testing that measures it is testing that measures the amount of certain medicine in your blood यहाँ पर test चल रहा है कि आपके blood में जो दवाई का amount है amount of medicine you are taking is both safe and effective आपने दवा खाई है उसकी testing होगे आपके blood में चेक किया था क्या वो safe और effective है तो therapeutic drug monitoring जो 500 mg खाई है blood में चली गई क्या आप वो safe और effective है चेक किया जा रहा है ठीक है अब तुम कहोगे यह मस्सूस में लगना जो patient को दवा दी जाएगी उनसे कहा जाएगा कि दवा खाके एक घंटे बाद आओ या आदमी बेहर जाएगा जाओ एक घंटे बाद खाने का दिनका यह चलता है हमारे आभी यहां knowledge में नहीं होती है लेकि जब नएने medicine आती तो यह सब चीज़ें होती है इन सब चीज़ें क्या पढ़ लिया इंड़स्ट्री के अंदर आता है medical advisor जैसे की एडवाइस करने वाला कौन किसको एडवाइस करेगा analysis of health population population के health को analysis करना evolution of primary care service जो primary care service मतलब तुमारे गली महलों में या आसपास के जो क्लीनिक्स है उनको primary care service कहा जाता है उनको करना है ना जा करके डॉक्टर से मिलना पेश्ट को देखना कि सब कुछ बढ़िया हो रहा है planning of service किस तरह से किया जाए किस तरह से यह primary health care service को प्रवाइड करवाए जाए एडवाइज औन effective prescribing effective चार्ज देखेसे खटा किया जागा अच्छा सेम चीज को यह डॉक्टर ऐसे लिख रहा है यह डॉक्टर ऐसे लिख रहा है ठीक है तो उसके बाद देखा जागा क्या best तरीका है नहीं है तो इस दवा को आप एक काम कीजिए फिर जो अनलाइज करने वाला medical advisor वो कहेगा नहीं वह यह तरीका गलत है यह दवा को ऐसे ऐसे दिया जाना चाहिए ठीक है फिर वह चीज को चार्ट तरह फैलाए जाएगा ठीक education for general practitioner जो general practitioner रोते हैं हमाने डॉक्टर्स वगरा होते हैं उनको भी educate किया जाता है यह है ना यह medical advisor भाई ड्रॉक्स की एक pharmacologist medical advisor को होगा clear है now medical transcription बड़ा मस्त है एक job transcription ऐसा होता है कोई job करना कर सकता है बड़े अच्छी जौब है यह तो process of transcription or converting voice recorded reports आप अमेरिका की डॉक्टर से चीज की डॉक्टर कहीं से आप ले रहे हो तो उनकी जो उसको क्या है convert करना होता है जो recorded voice reports as a diet by physician or other healthcare professional into text format ठीक है व डॉक्टर ने कोई सरा दे दी कि यह ठीक है अब वो उसको क्या करता है convert करके text में convert करता और फिर वो patient को दे दी जाती है तो medical transcription यह भी है क्या है job है कहां कैसे और कैसे apply हो सकते हैं क्या क्राइटिरिया है इसके इसके लिए तुम लोगो Google बाबा के पास जाना पड़ेगा ठी अधिक है क्योंकि इसकी डेटेल नॉलिज अभी है अपर हमनों डिसकस नहीं कर सकते हैं जैन medical marketing यह तो पता है सबको business of advertising तुम लोग देखते हो जो MR लोग फोल्डर लेकर आते हैं वो बड़ा काम का होता है उसमें drug का कैसे कैसे क्या क्या रोल दिखाना है क्या करना है ड़क क्या काम कर रहा है यह इसके अंदर है और promoting sale of pharmaceutical drug drug को में क्या बताया जाए क्या किया जाए कि डॉक्टर उसको मेरे पास पैसा बहुत है इसी के अंदर हम डिसकस कर रहा है मेरे पास पैसा मालोब बहुत है कंपरी खड़ी कर दिया मैं चाहता हुआ को टीम मिल जाए एक्सपर्टीम मौजूद है मैं एक मेल टाइप करूंगा सबको भेज़ दूँगा फिर वो लोग कहेंगे भईया जै इस वाचोट करती है फर्मसटीकल में दवाईयों में और बाय टेक्नलोजी इंडेस्टी में इन दा वर्म आफ आउट्सोर्स्ट फार्मसटीकल बाहर से आये हुए आउट्सोर्स मतलब बाहर से मंगाए जाते हैं रिसर्च सर्विस फोर्ड ड्रग एंड मेडिसिनल सर्वि यहां पर ट्रेनर चलती है तो इसके लिए भी हमें चाहिए तो इसके लिए भी आप लग सकते हैं बात समझ मारी है तो यह सब इसकोप हैं कहां कहां पर हमको खुद नहीं परता दलता है लेकिन फार्मिसी करने के बाद भी बहुत अच्छी फील्ड है जिनमें आगे जाके आप बहुत कुछ कर सकते हो आगे आते हैं फार्मको विजिलेंस बड़ा अपने आप में टॉपिक चर्चा में रहता है फार्मको विजिलेंस फार्मकों ड्रग विजिलेंस या विजिलेंस मतलब आप एशेस करना मतलब उस चीज़ को छेकरना डिकरना मतलब उस चीज़ को अगे चेकरना अजियों किशी को झानताना सेश करना मतलब सब detect करते हैं assess करते हैं और समझते हैं और उसके adverse effect को रोपने कोशिश करें तो वो सब किसके अंदर आ जाता है फार्मकों विजिलेंस यह दवाईयों की पूरी जांच परताल की जा रही है काईदे से ठीक है तो रोल और फार्मकों विजिलेंस कैन बी डिवाइड इंटू थी काम को डिवाइड कर सकते हैं किसिस क्या काम है टू इंटिफाइड क्वाइड कॉंटीफाइड इंडॉकुमेंट ड्रॉक्पाय ड्रॉक्पाय करना मतलब कितनी क्वाइड रोल न रोल अपना role play करना ठीक है ना जो health care system होते हैं वहाँ पर drug related problem अगर कुछ आ रही है तो वहाँ पर यह अपना योगदान देते हैं ठीक है योगदान देने का मतलब है वहाँ पर jobs होती है proper ठीक है ना यह नहीं कि हर जगे होगी कुछ खास-खास जगे होती है वहाँ से क्या अगर को problem आरी किसी drug को ले करके फिर वह गैजट पास कर दिया आगा और भेज दिया जाता है अब अगर उसको कोई नहीं मान जेगा फिर दिक्कत हो जाती है बास समझ में आ रही है यह नहीं कि यह लोग हर जगे माजूद है कुछ खास-खास जगे पे इनकी पोस्टिंग रहती है jobs रहती है now to increase knowledge and understanding of factors and mechanisms which are responsible for drug related injuries drugs related होने वाली injuries के लिए कौन से factor या कौन सी mechanism responsible है उसको उसकी knowledge को इखटा करना और समझना यह सब कौन है न सब के ऊपर नजर रखने वाला फार्मक विजिलैंट ठीक है और फार्मक विजिलैंट जॉब होगे अपनी ना फार्मक एक्णोमिक्स ऐक्नोमिक्स मतलों समझी होगे कोई ची हो सस्ती हो जा ठोड़ी सी ठीक है इस branch of health economic health economic की branch है with particularly focuses upon the cost and benefit of drug therapy यह focus करती है cost or benefit सस्ते दाम में अच्छा असर हो जाए ऐसी therapy, drug therapy की तरफ यह focus करती है जिससे कि क्या हो जादा जादा लोगों को फाइदा मिल सके अच्छा drug चार्ट तरह की मौझूद है यह drug बहुत सस्ती है available market में या फिर मतलब भले इसको किसी कंपनी ने ढूनने में लाग करोडों खर्च कर दियो यह drug को उतारेंगे क्योंकि यह सस्ती है उतना ही एफेक्टिव है जितना ही है that is called pharmac economics इसी के इन्दा सारी चीज़े है यह बात समझे में आ रही है आगे आते है it is an innovative method यह इन्वेटिव एक नहीं नायाब तरीके का में तरीका है एक innovative method मतलब नायाब चीज़ है that aim should decrease इसका मुद्दा है इसका aim है मकसद है decrease करना health expenditure health पर होने वाले खर्चों को कम करना while optimizing health care result और जबकि जो result है दवाई के वो बढ़ जाए वो अच्छे हो जाए यानि कि दवाई सस्ती भी हो जाए और health result अच्छे भी आए it involves two major methodologies दो तरीके अपनाती है cost analysis, cost outcome cost को analyze करना और उसके जो outcome है उसको measure करना फार्मक एकनोमिक ही used to determine which drug should be included in the फार्मलरी फार्मलरी बता ना शुड़ बी included in the फार्मलरी by choosing the most effective treatment at the lower price इसका काम ही यह है national फार्मलरी में हमें वो drug डालनी है जो बहुत ज़्यादा effective हो और सस्ती हो साथ साथ में clear है? बात समझे में आगे फार्मक एकनोमिक छोटा सा टॉपिक इस चार पॉइंट तुम चाओ एक या दो लाइन में अपने मर्जी से लिख सकते हो लगी का फकिर नहीं बनोगे ना क्या काम होता इसका? दबाईयों को ढूणना चार दबाईयों में से ऐसी दबाईयों को ढूणना है ना? out of many substance chemical substance to such such a substance which has most efficient and less क्या कहेंगे less costing या less price इस तरह से महिम से बना के लिख दोगे है ना? आगे आते हैं फार्मा को epidemiology फार्मा को epidemiology अब देखो किसे कहीं सारे term है इस टेडी आफ ड्रग अमॉंग पीपल लोगों को उपर दबाईयों का क्या सार है उसको अब तुम कोई को सार लोगों के उपर हाँ एक combined effect पूरी population इपर क्या फरक पड़ रहा है असो तो नहीं कोई खास तरह कि बिमारी population ने पनपनी लगी हो अचानक से ठीक है फार्मा कॉन ड्रग एपी मतलब अमॉंग डेमोस मतलब people लोगों मतलब study लोगों के उपर दवाईयों का लोगों के बीच में दवाईयों का क्या सार है उसके बारे में study की जाती है इस study of use and effect of drug in large number of people बहुत बड़ी संख्या में लोगों के उपर उसका effect देखा जाता है इट इन्वाल्व इसके अंदर क्या दिखा रहा एक खास population ले ली मालो तुम जिस एरिया में जिस डिस्ट्रिक में हो उसमें वो दवा जैसी लाई गई तो उस एरिया में क्या effect आ रहा उसका पैटर्ण सब्सक्राइबिंग इन पर्टिकुलर है जा रहा है एक नॉमिक इंपक्त आफ ड्रग यूज एक नॉमिक के उपर लोगों के बहुत ज़ादा फरक तो नहीं पढ़ रहा है वगरा वगरा ये सारी चीजें चेक की जाती है, किसके अंदर फार्माको एपिडोमियों लॉजी के अंदर किलियर है, तो ये भी क्यों करेगा जिसको टक की नॉलेज होगी जिसने फार्माको लॉजी पढ़ रखी होगी पढ़ रखी मतलब आगे जाकर कि उस फिल्ड से होती है, तो उसके बाद क्या घटा, तो क्रोन फार्मको लॉजी क्रोन फार्मको लॉजी साइंस दिल विद अप्टिमाइजेशन ओफ ड्रग एफेक्ट और मिनिमाइजेशन ओफ एडवर्स इफेक्ट बाय टाइमिंग मेडिकेशन इन रिलेशन टू दा बाय लॉजीकल रिदम, ठीक है, अब क्या कह रहा है, यहां पर बात समझेशन कोहिश्च करना, क्रोन लॉजीक, क्रोन लॉजीक का यहां पर बेसिक मितलब क्या है, समझा दो फिर स्कॉर दरह से इस दवा को सुबह उठते खाले ना, इस दवा को इस टाइम पर खाले शाम के समय खाना, यह कई बार ऐसा होता है, कोई दवा हमारी बॉड़ी में किसी खास समय बहुत अच्छा काम करती है, क्योंकि हमारी बॉड़ी का जो रिदम है, इसे यहां पर नाम दिया गया है, बा अब तुम जैसे दिनवार में कितना भी खालो, ठूश ठूश के खालो, कुछ नहीं होगा, लेकिन जैसी रात को सो के उठोगो तो रूंद प्रेशर लग जाता है, ठीक है, क्या बात कर रहे हो, हाँ, अगर तुम्हारा सब की सिस्टम सही चल रहा है, तुम मतलब तुम्हे थोड़ी देरे के लिए मालो, कि तुम्हें एक बंद कमरे में बंद कर दिया, तुम्हें सो रहे थे, उठाकर तुम्हें एक कमरे में ले गए और बंद कर दिया, ना घड़ी है, ना कूछ है, दिन रात का पता नहीं चल रहा तुम्हें, एटोमेटिक क्या होगा, मालो तु तुम सोए फिर सोए एक बार सोके जब उठो गए तो तुम्हें प्रेशर लग जाएगा और डेफिनेटली जिसमें तुम्हें प्रेशर लगा होगा वह सुवेरा होगा यह हमारा बाइलाजिकल रिदम है कि 24 घंटे बाद ऐसा होगा रात में तुम कितना भी सो लो कितना रात में नीद आईगी ईग और रात में तुम कितना विजगल या दिन में सोने बाद रात में नीद आती मökव यह थी act क्योंकि धिन हमें जागना है रात में हमें सोना है तो यह एक biological cycle है हमारे अंदर हमारी बॉड़ी अटमेटिक को सब्सक्रा करती है काम करती है कुछ खास chemical भी हमारी बॉड़ी में कम जाता होते हैं समय के साथ तो देखो वह ही कह रहा है chronopharmacology science dealing with the optimization of drug drug को optimize करना है उसके effect को and minimization of adverse drug effect और ड्रग के effect को कम करना है by किसको द्वारा timing medication time किस टाइम पर दिया जाएं दवाई को in relation to the biological rhythm हमारी बाइलाजिकल रिदम है किस टाइम पर हमारा है जैसे सो रहे हैं या साम को सोने से करना ही पढ़ना H2 receptor antagonist because available agent inhibit nocturnal bacal acid secretion more effectively than daytime stimulation ठीक है nocturnal मतलब होता है रात ठीक है तो क्या कह रहा है जो H2 receptor antagonist है ठीक है because available agent inhibit nocturnal bacal acid जो यह agent available है यह inhibit करता है nocturnal bacal acid secretion जो acid बनता है और बाड़ी के अंदर उसके secretion को more effectively रात के समयाने के साम को खालेंगे तो रात हो जाएगे उसके बाद उस समय यह बहुत अच्छा काम करता है as compared to daytime बाद समय में आ रही है तो यह ऐसा है और इसके पिछे जो और कहानिया है वह बाद में पढ़ेंगो और topic बहुत लेंदी हो जाएगा यह ठीक है ना तो chrono chrono मतलब समय है है कि तुम भी काहां किया यह तो जादूइचीज थे ना समय किसा ऐसा भी होता है कभी नी सुना होगा ना यह ऐसा होता है हमारी बॉड़ी में समय के साथ कुछ चीज़ें कम जादा होती रहती है मतलब सुबह से लेकर साम तक में उसी इसाफ से दवाईयों का भी खेल रहता है तो यह भी एक क्या है फार्मकलोजी की डिपार हो है ब्रांच है तो बास समझ में आ रही है तो यह सारा क्या था हमारे पास स्कोप था जहां जहां पर हम लोग फार्मकलोजी को एपलाई कर सकते हैं तो यह स्कोप हमारा क्या हो जाता है खतम हो जाता है फिर मैं एक बात बोलूगा हर एक सब्जेक्ट में जो पहला चैप्टर है जिसमें स् पढ़ेंगी चीज़ें वहाँ पर एक्जेक्ट नहीं है कि क्या पढ़ना है कितना पढ़ना है तो हर सब्जेट का पहला चैप्टर थोड़ा लेंदी मिलेगा और उसके बाद वाला एकदम बंपर कैसा बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट जैसा कि हम लोगोंने फर्स्ट यहर में फांसेटिकल केमिस्टियों किया है तुम लोग जानते होगे ठीक है ना तो क्या करना है आगे वाज रिवीजन करना है ठीक है ना तो पढ़ते रहो और रिवाइस करते रहो all the best